नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UPSEE Counselling 2020 के चौथे वीडियो में। और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि आप ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए कितने चॉइसेस भर सकते हैं और आपका जो सीट अलॉटमेंट होता है उसके बाद में आपके सामने तीन ऑप्शन होते हैं, freeze, float and withdrawal. उसके बारे में बात करूँगा। सो इसको हम कहते हैं change willingness. सो आपको इसमें तीन चीज़ें मेन होती हैं, freeze, float and withdrawal, और इन तीनों में से कोई एक एक्शन आप लेना होता है आपको। सो उससे पहले हम चॉइस फिलिंग के बारे में बात कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे करना क्या होता है, आपको अपनी रैंक के हिसाब से अपनी चॉइसेस बना बनानी होती है और ये रैंक प्रेडिक्शन टूल अवेलेबल होता है। यू ए के टी यू की काउंसलिंग जब स्टार्ट होगी तो वहाँ पे वेबसाइट पे एक टूल मिल जाएगा कि आप अपने रैंक के हिसाब से देख सकते हैं कि कौन से कॉलेज में आपको सीट मिल सकती है। तो ओपन रैंक, यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखाता हूँ मैं, open rank and close rank का एक लिंक मिल जाता है। वहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितने रैंक पे आपको कॉलेजेस में एडमिशन मिल रही है और कितने पे एडमिशन बंद हो रही है। So opening and closing rank ये आपको मिल जाएगी, जैसे ही काउंसलिंग स्टार्ट होगी उनकी वेबसाइट पे ये मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि कितने रैंक पे जो है कि किस कॉलेज में एडमिशन होते हैं। Opening rank and closing rank आपको मिल जाएगी, ठीक है। सो यहाँ से आप पता कर सकते हैं कि आपके, आपकी रैंक जो अभी UPSEE का रिजल्ट आने के बाद जितनी रैंक आई है उस हिसाब से आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है और फिर आप जो है उसके हिसाब से आप पूरी लिस्ट बना सकते हैं। सो ये मेरी लिस्ट है, अ, मैंने सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था। सो कैटेगरी मेरी ओबीसी थी और यहाँ पे मैंने फ़ी वेवर के लिए भी अप्लाई किया था। तो मैंने do you belong to fee waiver scheme के लिए मैंने येस किया था और मेरा क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन उत्तर प्रदेश से बाहर था तो मैंने qualifying examination other than Uttar Pradesh select किया था। सो ये क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन तो जब फॉर्म में हम लोग भरते हैं तो वो तभी का भरा हुआ होता है, वही चीज़ आ जाता है। फिर यहाँ पे हम सीट की बात करते हैं तो यहाँ पे मैंने एमबीए में एडमिशन के लिए अप्लाई किया था और इसमें फ़ी वेवर सीट और नॉर्मल सीट दोनों ही मैंने चॉइसेस भरी थी। तो आपको अगर फ़ी वेवर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो फ़ी वेवर और नॉर्मल सीट दोनों ही चॉइसेस आपको भरनी होती हैं। सो मेरी यहाँ पे पहली चॉइस थी आईआईटी लखनऊ एमबीए के लिए और दूसरी चॉइस थी बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी झांसी। सो अब नीचे आपको दिखाता हूँ कि मैंने कितनी चॉइसेस भरी थी।
नीचे यहाँ पे देख सकते हैं साठ चॉइसेस मैंने भरी थी। सो choices इसका भरने का फ़ायदा क्या होता है कि अगर आपकी रैंक अच्छी नहीं है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप जितनी चॉइसेस भरेंगे तो उतनी ही उम्मीद होती है कि आपको एक अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे देखिए locking status choice locked by candidate. So एक बार आप चॉइस लॉक कर देते हैं तो फिर आप जो है कि इस चॉइस को आप चेंज नहीं कर सकते। ठीक है, है ना। ये सारी चीज़ें तो आप आपके ऊपर है कि आप कितनी चॉइसेस भरना चाहते हैं, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, सौ, जितनी मर्जी हो उतनी चॉइसेस आप भर सकते हैं। और एक चीज़ और है कि आपको जो सीट अलॉटमेंट होती है, सीट अलॉटमेंट के बाद में अगर आप कोई एक्शन नहीं लेते हैं तो आपको काउंसलिंग से बाहर कर दिया जाएगा, जैसे मुझे यहाँ पे किया गया था। सेकेंड राउंड काउंसलिंग में मैंने पार्टिसिपेट किया था और सेकेंड राउंड में मुझे मेरे दूसरे नंबर का कॉलेज बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी अलॉट हुआ था। तो मैं श्योर नहीं था कि क्या करूँ क्या क्या ना करूँ, तो कोई एक्शन नहीं लिया था, तो मुझे जो है कि काउंसलिंग से बाहर कर दिया गया था और मैं उसके बाद में स्पॉट काउंसलिंग के ज़रिए एडमिशन लिया था। सो ये चीज़ गलती आप नहीं कीजिएगा। अब बात करते हैं change willingness के बारे में। सो इसमें आपका तीन ऑप्शन होता है, freeze, float and withdrawal. So freeze option ये है कि आपको जो कॉलेज मिला है आप उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे फ्रीज करने के लिए आपको अपना काउंसलिंग फ़ीस जनरल ओबीसी से है तो बीस हज़ार रुपये, एस सी एस टी है तो आपको बारह हज़ार रुपये पेमेंट करना होगा। फ्लोट करने के लिए भी मान लीजिए आपके पसंद का कॉलेज नहीं मिला है और आप अगले राउंड में जाना चाहते हैं तो आप फ्लोट का ऑप्शन चुन सकते हैं और फ्लोट करके आप अगले राउंड के लिए अगले राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इन तीनों राउंड के लिए ही जो है, इन तीनों कामों करने के लिए आपको काउंसलिंग फ़ी पेमेंट करनी होती है, तभी आप कर, कर सकते हैं। अगर आपको सीट अलॉटमेंट हुआ है और आपकी पसंद की नहीं है, फ्लोट करना है, तब भी आपको काउंसलिंग फ़ी बीस हज़ार देनी है या बारह हज़ार देनी है। और अगर आपको काउंसलिंग से विड्रॉ करना है तब भी आपको जो है काउंसलिंग फ़ी पे करनी है। सो, अब विड्रॉ के बारे में बात करते हैं। सो, विड्रॉ का कुछ नियम है यहाँ पे देखिए। अगर आपको अपने मनपसंद की सीट नहीं मिली है, आपके मनपसंद की ब्रांच नहीं मिली है, तो आप काउंसलिंग से विड्रॉ कर सकते हैं। और विड्रॉ करने पर यहाँ पे देखिए the registration fee of such candidate, जो लोग विड्रॉ कर रहे हैं, after deduction of administrative charges with rate of two thousand rupees per counselling per round of counselling in which candidates has participated shall be refunded online in the same account. So अगर काउंसलिंग से विड्रॉ करते हैं तो दो हज़ार रुपये पर राउंड ऑफ काउंसलिंग आप आपका कट किया जाएगा। इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस अलग से होंगे और फिर जो है the seat allotted to such candidate will be cancelled and shall treated vacant. So आपकी सीट जो है कि वो कैंसिल कर दी जाएगी और वैकेंट मानी जाएगी, वो सीट खाली मानी जाएगी, फिर अपग्रेड की जाएगी, फिर दूसरे किसी कैंडिडेट को अलॉट की जाएगी। सो, आपका विड्रॉ का एक रूल दिखाता हूँ, पिछले साल 2019 में जो काउंसलिंग हुई थी। सो, यहाँ पे थर्ड राउंड में हम सेकंड राउंड और थर्ड राउंड के बाद में हम देखते हैं सेकंड राउंड सेकंड राउंड राउंड टू में सीट आवंटन के पश्चात अब यहाँ पर देखिए दिया हुआ, यदि ग्रुप वन एवं फोर ऐसे नए अभ्यर्थियों जिनको सीट आवंटित हो उन्हें सीट कंफर्मेशन के लिए बीस हज़ार रुपये सामान्य ओबीसी और बारह हज़ार रुपये अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का शुल्क भुगतान करना होगा। एक बार ग्रुप थ्री के ऑलरेडी फ्लोटेड अभ्यर्थियों को सीट, यहाँ पे देख फिर देखिए चार्जेस दिए हुए हैं कि इस संबंध में, एक मिनट, एक बार ग्रुप थ्री के ऑलरेडी फ्लोटेड अभ्यर्थियों को सीट आवंटित हो जाएगी तो उसके सापेक्ष अभ्यर्थियों को आवंटित सीट freeze float करने का विकल्प होगा। ऐसे समस्त अभ्यर्थी जिन्होंने सीट कंफर्मेशन स्वीकृति या पुष्टिकरण शुल्क का भुगतान करा दिया है को अपना अभ्यावेदन विड्रॉ करने का विकल्प मिलेगा। साथ ही रिफंड के लिए अभ्यर्थी को अपनी बैंकिंग संबंधी सूचना भरने का भी प्रदान का विकल्प प्रदान किया जाएगा। सो आप सीट विड्रॉ करेंगे तो आपको अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स का भी ऑप्शन भरने को दिया जाएगा। और यहाँ पे दिया है, इस संबंध में यह भी सूचित करना है कि सामान्य एवं पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को पंद्रह हज़ार रुपये व अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों को नौ हज़ार रुपये वापस किया जाएगा। इसके साथ ही सीट विड्रॉ की सूचना जनरेट हो जाएगी। सो यहाँ पे आप पिछले साल 2019 में ये नियम कानून था, ये 2019 की पीडीएफ है काउंसलिंग की, जो भी नियम कानून था। सो ये चार ये सारी चीज़ें थी। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोग के काम आएगा। धन्यवाद। और आप काउंसलिंग से रिलेटेड और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एक बार फिर से धन्यवाद।